Good morning everyone, मैं सुधा स्वागत करती हूं आप सबका आपके अपने चैनल Tayari Online में। आज है 2 February 2021 और आज हम डिस्कस करेंगे 2 फरवरी के सभी मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस और साथ ही जानेंगे उससे रिलेटेड इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स। और आज की वीडियो में जितने भी क्वेश्चंस आपको बताए जाएंगे यह सभी क्वेश्चंस आपके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, तो वीडियो को लास्ट तक देखें। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा है, अजीत विनायक गुप्ते को हाल ही में किस देश के लिए भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है? तो देखिए, अजीत विनायक गुप्ते को किस देश के लिए? मिस्र के लिए भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। अजीत विनायक गुप्ते को मिस्र के लिए भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है। चलिए हम मिस्र से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लें। तो यहाँ देखिए, मिस्र की राजधानी है काहिरा। क्या है? काहिरा मिस्र की राजधानी है। मिस्र के राष्ट्रपति कौन है? तो मोहम्मद हसन तनताबी। चलिए मैं यहाँ पे उनका नाम भी लिख देती हूँ जिससे कि आपको याद रहेगा। मिस्र के राष्ट्रपति हैं मोहम्मद हसन तनतावी, ये हैं मिस्र के राष्ट्रपति। मिस्र के प्रधानमंत्री कौन है? तो देखिए, मिस्र के प्रधानमंत्री हैं कमाल गंजोरी। कौन है? कमाल गंजोरी, यह है मिस्र के प्रधानमंत्री। मिस्र में बोले जाने वाली भाषा है अरबी। अरबी भाषा मिस्र में बोली जाती है। चलिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखें। तो यहाँ देखिए, अजीत विनायक गुप्ते जो हैं वह इंडियन फॉरेन सर्विस में अपनी सेवा कब से दे रहे हैं? तो 1991 से दे रहे हैं। उन्होंने 1991 में इसे ज्वाइन किया था। उन्होंने चीन की मैंडरिन भाषा की पढ़ाई की। साथ ही वे बांग्लादेश में 2004 और 2008 तक बतौर राजनयिक रह चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, भारतीय तटरक्षक बल ने 1 फरवरी 2021 को अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? तो देखिए, भारतीय तटरक्षक बल ने 1 फरवरी 2021 को 45वां, कौन सा 45वां स्थापना दिवस मनाया है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए भारतीय तटरक्षक बल से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लें। तो यहाँ देखिए, इसकी स्थापना कब की गई थी? तो इसकी स्थापना की गई थी 18 अगस्त 1978 में। और क्यों की गई थी? तो भारतीय समुद्री सुरक्षा के लिए। वर्तमान में भारतीय तटरक्षक बल के महानिदेशक कौन हैं? तो देखिए, महानिदेशक हैं अनुराग गोपालन थपलियाल। कौन है? अनुराग गोपालन थपलियाल जो हैं वह महानिदेशक हैं भारतीय तटरक्षक बल के। अब यहाँ देखिए, भारतीय तटरक्षक बल 1 फरवरी 2021 को अपना 45वां स्थापना दिवस मना रहा है। वर्ष 1978 में केवल सात जमीनी प्लेटफॉर्मों के साथ एक साधारण शुरुआत से आज आईसीजी अपनी सूची में एक सौ छप्पन जहाज़ों और बासठ विमानों के साथ एक अजय सेना बन चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने एक ऑनलाइन कार्यक्रम के माध्यम से जेल पर्यटन पहल की शुरुआत की है? तो देखिए, जेल पर्यटन पहल की शुरुआत जो है वह किया गया है महाराष्ट्र सरकार के द्वारा। किसके द्वारा किया गया है? महाराष्ट्र सरकार के द्वारा किया गया है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं। तो यहाँ देखिए, महाराष्ट्र सरकार ने हाल ही में एक ऑनलाइन कार्यक्रम के माध्यम से जेल पर्यटन पहल की शुरुआत की है। पुणे की 150 वर्ष पुरानी यरवदा जेल से शुरू की गई इस पहल का उद्देश्य आम लोगों को ऐतिहासिक जेलों को नज़दीक से देखने की सुविधा प्रदान करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस क्रिकेट बोर्ड के सचिव जय शाह को सर्वसम्मति से एशियाई क्रिकेट परिषद का अध्यक्ष चुना गया है? तो देखिए, यह चुना गया है भारतीय क्रिकेट बोर्ड के द्वारा। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखें। तो यहाँ देखिए, भारतीय क्रिकेट बोर्ड के सचिव जय शाह को हाल ही में सर्वसम्मति से एशियाई क्रिकेट परिषद का अध्यक्ष चुना गया है। उन्होंने बीसीबी के प्रमुख नजमुल हसन पापोन की जगह ली है। बीसीसीआई के मुताबिक 32 वर्षीय जय शाह एसीसी अध्यक्ष के रूप में नियुक्त होने वाले सबसे कम उम्र के प्रशासक हैं। जय शाह कितने वर्ष के हैं? तो यह 32 वर्ष के हैं। इन्होंने किसका स्थान लिया है, यह भी इम्पोर्टेंट है। तो इन्होंने स्थान लिया है नजमुल हसन पापोन का। नजमुल हसन पापोन जो हैं वह किस देश से हैं, यह भी जान लें आप लोग। तो यह हैं बांग्लादेश के। कहाँ के हैं? बांग्लादेश के हैं। और इन्हीं का स्थान किसने लिया है? जय शाह ने लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, मार्केलो रेबेलो डिसूजा हाल ही में आम चुनाव में जीत के बाद किस देश के राष्ट्रपति बन गए हैं? तो देखिए, मार्केलो रेबेलो डिसूजा जो हैं वह हाल ही में पुर्तगाल के राष्ट्रपति पुनः निर्वाचित किए गए हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है।
पुर्तगाल की राजधानी लिस्बन है, यह भी आप ध्यान रखेंगे, पूछ सकता है। पुर्तगाल की राजधानी लिस्बन है और राष्ट्रपति है मार्केलो रेबेलो डी सूजा। पुर्तगाल के पीएम कौन हैं? तो देखिए पुर्तगाल के पीएम हैं एंटोनियो कोस्टा। कौन है? एंटोनियो कोस्टा। यह हैं पुर्तगाल के प्रधानमंत्री। मार्केलो रेबेलो डिसूजा जो हैं वह दूसरी बार पुर्तगाल के राष्ट्रपति बने हैं। उन्हें इकसठ दशमलव पाँच प्रतिशत मत मिल चुके हैं, जबकि चुनाव जीतने के लिए उम्मीदवार को पचास फीसदी से ज़्यादा वोट की ज़रूरत होती है। पुर्तगाल के बारे में एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं तो वह भी देख लीजिए। पुर्तगाल में राष्ट्र प्रमुख के पास जो है वह विधायी शक्तियां नहीं होती है। कौन सी शक्तियां नहीं होती हैं? तो विधायी शक्तियां नहीं होती हैं। लेकिन इसके बावजूद भी देश को चलाने में उनकी प्रभावशाली भूमिका होती है। विधायी शक्तियां किसके पास होती है? तो विधायी शक्तियां जो हैं वह संसद एवं सरकार के पास होती हैं। ठीक है, यह आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, नेशनल वुमेन्स रेसलिंग चैंपियनशिप में कितने किलोग्राम में हरियाणा के हिसार की अंजू ने गोल्ड मेडल जीता है? तो देखिए हरियाणा की हिसार की अंजू ने 55 किलोग्राम वर्ग में गोल्ड मेडल जीता है। तो चलिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखें। तो यहाँ देखिए, उत्तर प्रदेश के आगरा में हो रहे नेशनल वुमेन्स रेसलिंग चैंपियनशिप में 55 किलोग्राम वर्ग के वर्ग में हरियाणा के हिसार की अंजू ने गोल्ड मेडल जीता है। वह पहली बार सीनियर लेवल पर गोल्ड मेडल जीतने में सफल हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा की किस खिलाड़ी ने ब्रॉन्ज मेडलिस्ट साक्षी मलिक को हराकर बासठ किलोग्राम कैटेगरी में नेशनल रेसलिंग चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीत लिया है? तो यह किसने जीता है? यह जीता है सोनम मलिक ने। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है, सोनम मलिक ने जीता है। ये हैं सोनम मलिक। यहाँ देखिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। हरियाणा की 18 वर्षीय सोनम मलिक ने हाल ही में नेशनल रेसलिंग चैंपियनशिप में बासठ किलोग्राम कैटेगरी में 2016 ओलंपिक की ब्रॉन्ज मेडलिस्ट साक्षी मलिक को सात पाँच से हराकर गोल्ड मेडल जीत लिया है। उन्होंने वर्ष 2020 में एशियन चैंपियनशिप और एशियन ओलंपिक क्वालिफायर में भी ओलंपिक क्वालिफायर में भी साक्षी को हराया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, निम्न में से कौन सा देश इच्छा मृत्यु को वैध करने वाला यूरोप का चौथा देश बन गया है? तो देखिए, वह देश है पुर्तगाल। पुर्तगाल जो है वह चौथा देश बन गया है। किसके लिए? तो इच्छा मृत्यु को वैध करने के लिए। पुर्तगाल के बारे में अभी मैंने आप लोगों को बताया है। पुर्तगाल की राजधानी लिस्बन है। पुर्तगाल के राष्ट्रपति हैं मार्सेलो रेबेलो डिसूजा। पुर्तगाल के प्रधानमंत्री हैं एंटोनियो कोस्टा। यहाँ इमेज में आप देख रहे होंगे क्या लिखा हुआ है, यूथनेसिया। यूथनेसिया शब्द का अर्थ होता है इच्छा मृत्यु। अब देखिए ईयू, ईयू शब्द का अर्थ होता है इच्छा या अच्छी, और थैनोतोस का अर्थ होता है मृत्यु। क्या होता है? थैनोतोस शब्द का अर्थ होता है मृत्यु, यानी इच्छा मृत्यु। तो यूथेनेसिया यानी इच्छा मृत्यु। अब देखते हैं इससे रिलेटेड कुछ और इम्पोर्टेंट पॉइंट्स। तो यहाँ देखिए, पुर्तगाल की संसद ने हाल ही में यूथेनेसिया यानी इच्छा मृत्यु को कानूनी मान्यता देने वाला बिल पास कर दिया है, जिस बिल के पक्ष में 136 और विरोध में 78 वोट डाले गए हैं। अब यह बिल देश के राष्ट्रपति के पास मंजूरी के लिए भेजा गया है, जिसके बाद यह बिल कानून बन जाएगा। इसके साथ ही पुर्तगाल इच्छा मृत्यु को वैध करने वाला यूरोप का चौथा देश होगा। कौन सा देश? तो चौथा देश होगा और विश्व का सातवां देश होगा। पुर्तगाल से पहले वह तीन देश कौन-कौन से हैं? तो नीदरलैंड हो गया। नीदरलैंड ने कब दिया था इसे मंजूरी? तो 2002 में नीदरलैंड ने दिया था। सितंबर 2002 में बेल्जियम ने इसे मान्यता दी थी। और तीसरा हो गया 1937 में स्विट्जरलैंड ने। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है एडम ब्रिज के बारे में सही कथन चुने। पहला है यह 48 किलोमीटर लंबा पुल है। दूसरा, पुल भारत और मालदीव के बीच सैंडस्टोन से बना है। पहला ऑप्शन है केवल एक, दूसरा केवल दो, तीसरा है हमारा एक और दो दोनों, और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो देखिए ऑप्शन नंबर ए जो है वह बिल्कुल करेक्ट है। यह जो है एडम ब्रिज वह 48 किलोमीटर लंबा पुल है और यह किसके बीच है? तो यह है भारत और श्रीलंका के बीच। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखें। तो यहाँ देखिए, राम सेतु जिसे एडम ब्रिज भी कहा जाता है, भारत और श्रीलंका के बीच 48 किलोमीटर लंबा पुल है। राम सेतु क्यों कहा जाता है? तो देखिए इससे याद आता है हमें रामायण। रामायण में भगवान राम ने क्या किया था? श्रीलंका पर चढ़ाई करने के लिए एक पुल बनाया था, जिसे आज किस नाम से जानते हैं? एडम ब्रिज के नाम से जानते हैं और उसी को कहा जाता है राम सेतु। हिंदू महाकाव्य रामायण के अनुसार वानर सेना ने राम को पार करने के लिए लंका तक पहुंचने में मदद करने के लिए समुद्र पर एक पुल का निर्माण किया था, ऐसा बताया जाता है। यह एडम ब्रिज किससे बना हुआ है? तो कोरल या आप कह सकते हैं प्यूमिस पत्थर से मिलकर बना हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, पहला आधिकारिक ग्रीन बॉन्ड यानी ग्रीन बॉन्ड कब जारी किया गया था? तो देखिए यह जारी किया था 2009 में। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए इसके बारे में जानें तो यहाँ देखिए, पहला आधिकारिक ग्रीन बॉन्ड 2009 में जारी किया गया था। तो ग्रीन बॉन्ड जो है वह वित्तीय संसाधनों की मदद करने के लिए समकालीन साधन है। इसे समझने के लिए हमें सबसे पहले समझना होगा किसके बारे में, बॉन्ड के बारे में कि बॉन्ड क्या है। बॉन्ड जो है वह एक ऋण साधन है। क्या है? एक ऋण साधन है जिसके अंतर्गत निवेशक से धन जनित किया जाता है यानी लिया जाता है और निवेशक को ब्याज के रूप में एक तय रकम की प्राप्ति होती है। जितने टाइम का वह बॉन्ड बनाया जाता है उतने टाइम में क्या किया जाता है, जितना हम ऋण लेते हैं उसे वापस किया जाता है। तो आज का ये डिस्कशन यही समाप्त होता है। डिस्कशन आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके अवश्य सूचित करें। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर अवश्य करें। तो मिलते हैं नए दिन नए प्रश्नों के साथ। अगर आप हमें यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आप हमें फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमें फॉलो करें। आप सभी का धन्यवाद। Have a nice day.